जान के आश्चर्य हुआ कि काटा तुम्हें भी चुपता है अब तो गली-गली ये बात न उठेगी कि तुम तो पुछ पहुचे हुए महात्मा हो ये काटे हमने विच्छा ये है इस गाउ में तुम्हारा स्वागत नहीं हर दिन अनाज भिक्षा में मांग कर ले जाते हैं चलो चलो दूसरे गाउं का रास्ता लो मेरा आप लोगों से अनुरूध है कि मुझे अपने गाउं में भिक्षा टन करने दे ठेक है भिक्षा चाहिए तो दे अपने रख की आहूती आप गाउं में प्रवेश कीजिए इन मुठी भर लोगों से कई अधिक लोग आपको भिक्षा देने के लिए आतर है आप मुझे ना छोड़ा नहीं तो मेरी चाहिए भी पड़ी आप दूशित हो जाएंगे क्यों दूशित हो जाऊंगा मैं तुम भी हम सभी की तरह मनुष्य ही हो और एक मनुष्य का इस पर्ष दूसरे मनुष्य को कैसे दूशित कर सकता है केवल लालच घ्रणा मोह तृष्णा हम ही मनुष्य को दूशित करते हैं और तुम जैसा मनुष्य जिसमें इतना प्यार भराओ वो केवल दूसरों को सुख ही दे सकता है दुख नहीं कैसे महत्मा हो तुम तुम्हें तो जाती वर्णा का ज्यान भी नहीं है चोला पहने कोई सन्यासी नहीं होता अरे पाखंडी हो तुम पाखंडी जो मानव से उसकी मानवता को चीनता है पाखंडी बू होता है यदि मुझे पाखंडी कहे आप सभी को संतोश मिलता है तो ये उचित है पर तुम इस मनुष्य में भी हमारी तरह प्राण बसें इसे नीचा कहे इसका तिरे सकार करना सबसे बड़ा पाखंड है यदि जानते नहीं हो तो मैं बता दू ये धर्म शास्त्र है पाखंड कैसे हुआ जिस मिट्टी से सारी मानवता का सरजन हुआ उसी से इसका भी हुआ मानव और मानव में भीद कर आप सरजन करता पर कीचड उचाल रहे हैं यदि हम आकाश में कीचड उचालेंगे तो आकाश तो उचा ही रहेगा परन्तु कीचड वापस हमारे उपर ही गिरेगा आकाश ने तो भीद नहीं किया वो हम सभी को एक पिता समान ढखे हुए है यह धर्ती धान ऊपश्ती इसने हमारे साथ भीदभाव नहीं किया यह हवा हम सभी के लिए समान बहती है पानी हर प्यासे की त्रिश्ना को बुझाता है जब प्रकर्ती भीदभाव नहीं करती तो हम मनुश्य में भीदभाव क्यों करते हैं तो इससे संग में भिक्षू क्यों नहीं बनाते हैं। बहुत अच्छा सुझाव दिया आपने। सुनीत, क्या तुम भिक्षू बनना चाहोगे। मैं अजूत, आप जिसे मात्म का भिक्षू, मैं इस योग के नहीं हूँ। जो मनुष्य, दूसरे मनुष्य की पीडा को देख, व्यतित हो जाए। उससे उत्तम कोई दूसरा नहीं है। मैं बुद्ध, सुआगत करता हूँ सुनीत का, हमारे बिक्षू संग है। सारा जीवन, किसी ने दया के दो सब्द ना कहें मुझसे। और आज इतनी करुणा बरसी है। पहली बार ऐसा लग रहा है कि मैं भी मनुष्य हूँ। पर जो मैं कर रहा हूँ, यह अधर्म तो नहीं। जो अधर्म आस तक हुआ, वो अब नहीं होगा। हर मनुष्य में चीतना का दुआर है। बस उसे ही अपनी संभावना को पाना है। अपनी गरीमा पे पुनह लोटना है। मेरा मार्ग प्रेम का है। तो वहाँ सब का सतकार है। कंगा, यमुना, एरावती, सरियू, माही ये सब नदिया है। और ये सब अंत में वह सागर में मिल जाती है। वहाँ उनका नाभेद होता है। नाही नाम। उसी प्रकार, जिस भी मनुश्य ने अपना ग्रहत त्याग कर सत्य के पत पर चलने का निश्चे किया। चाहे वो ब्रह्मन हो या शत्रिये। वैश्य या शुद्र ही क्यों ना हो। उसी माहसागर में विलीन हो जाते हैं। हर मनुश्य के अश्रूँ में नमक होता है। उसके लवू का रंग लाल होता है। ये भेद मनुश्य ने मनुश्य को उत्प्रेरित करने के लिए बनाए। आज मैं इन भेदों को काटता ह। आज सुनीत को दिक्षा देना क्रांतिकारी होगा। हम पर बहुत से संकट आएंगे। हमें और तिरिस्कृत किया जाएगा। परसत पिर आने वाली आंधी के सामने अडिक रहेगा। हमें तेने वाली आंधी के लिए लुट हमें आएगा।